एक छोटे से शहर में गोपाल नाम के बहुत ही सीधे साधे शक्स थे, गोपाल जी अपना एक अगरबत्ती का दुकान खोले, गोपाल जी सभी ग्राहक से बड़े प्यार और सम्मान से बात करते, थे कुछ महीनों में गोपाल जी का दुकान अच्छा चलने लगा, एक दिन ए एक आदमी गोपाल जी को बोला, आपने अपने दुकान पर लिखा है, हमारे यहां सुगंधित अगरबत्तिय मिलती है, आप ही बोले कौन सी अगरबत्ती सुगंधित नहीं होती है, सभी अगरबत्तिया सुगंधित होती है, आप एक काम करो सुगंधित शब्द को निकाल तो गुपाल जी भी बोले हा सभी अगर्बतिया तो सुगंधित होती है, इसलिए सुगंधित शब्द, निकाल दिये अब सिर्फ बोर्ड पर लिखा है हमारे यहां अगर्बतिया मिलती है, फिर कुछ दिन बितने के बाद एक आदमी आया और बोला आपने बोर्ड पर गलत ल अगर्बति की दुकान है तो अगर्बति तो मिलेगा ही इसमें लिखने की क्या बात है आप सिर्फ अगर्बतिया लिखो उस आदमी की बात सुनकर गोपाल जी दुकान पर सिर्फ अगर्बतिया लिखें कुछ महीने के बाद में एक और आदमी गोपाल जी की दुकान को दे अब दुकान पर कुछ नहीं लिखा है। कुछ महीनों बाद गोपाल जी की दुकान में विक्री बहुत कम हो गई है, गोपाल जी को बहुत नुकसान होने लगा। एक दिन गोपाल जी ने अपने दोस्त को बुलाया और बोले पहले ये दुकान बहुत अच्छा चल रहा था कि अचानक से कुछ महीनों से दुकान घाटे में जा रहा कुछ समझ में नहीं आ रहा है अब तुम ही बताओ कि मैं क्या करू दोस्त पूरा बजार घूम कर आया और गोपाल जी को बोला तुम पागल हो क्या दुकान कैसे चलेगा गोपाल जी बोले क्या हुआ सभी दुकान के बोर्ड पर लिखा है वह क्या बेचते है और तुम्हारे दुकान पर कुछ नहीं लिखा है लोगों को मालूम नहीं होगा कि तुम बेचते क्या हो तो तुम्हारे पास आएंगे कैसे बोर्ड पर लिखो की हमारे यहां सुगंधे तगर्बत्तिया मिलती है अचानक गोपाल जी एकदम सन रह गए उन्हें अपनी गलती मालूम हुई और तुरंथ बोर्ड पर लिखा गया कि हमारे यहां सुगंधित अगर्बत्तिया मिलती है दोस्तों इस छोटी सी कहानी के माध्यम से मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि हमें अपने काम को बिना किसी दर और अपने पूरे विश्वास के साथ करना चाहिए लोगों की बातों में आकर हमें अपने डिसीजन नहीं बदलना है धन्यवाद